Chocolate सबको बहुत अच्छी लगती है और chocolate से बनी हुई डिशेस भी। तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही tasty एक ऐसी Pudding ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट में बन जाएगी। IceCream और Cake और Pudding सबका मज़ा भी देगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं Diksha, welcome to my channel easy and tasty. तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। बहुत आराम से बन जाएगी, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और ऊपर से बहुत ज़्यादा शाइनी और ग्लॉसी बनी है और टेस्ट भी इसका लाजवाब है। एक बार आप इस recipe अगर अपने घर में ट्राई करेंगे ना, उसके बाद बाज़ार से कभी भी Cake या Pudding लाने की नहीं सोचेंगे। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक गिलास के लगभग गाय का दूध तो पड़ा था, वही ले लिया। जो दूध हो वो चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके अंदर हम तीन से चार चम्मच शुगर पाउडर डालेंगे। आप चीनी भी डाल सकते हैं, मेरे पास पड़ा था तो मैंने डाल दिया। दो टेबल स्पून भर के हम इसके अंदर, यानी आप मान के चलिए वन फोर्थ कप के लगभग जो है हम इसके अंदर कोको पाउडर डाल देंगे और वन फोर्थ कप ही हम इसके अंदर milk powder डाल देंगे। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो है इसके अंदर लम्प्स बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए, इसलिए मैंने इसे जो है ना आराम से अभी जो है मिक्स कर लिया है पहले ही। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे दो टेबल स्पून के लगभग कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर अवेलेबल ना हो तो एक टेबल स्पून भर के आप इसके अंदर अगर अगर या जेली पाउडर भी डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छी उससे भी Pudding बनकर तैयार होती है। बस सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम ऑन करके उसे गैस के फ्लेम के ऊपर रख देंगे। धीरे धीरे करके जैसे जैसे चीनी घुलेगी इसका वॉल्यूम थोड़ा बढ़ जाएगा, क्योंकि चीनी जो है वो पानी रिलीज़ करती है। इतनी देर हम एक बाउल के अंदर एक टीस्पून के लगभग ऑयल डाल के उसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि हमारी Pudding को निकालने में दिक्कत ना हो। बस अब हम गैस के फ्लेम पर लगातार इसे चलाते रहेंगे। एक से दो मिनट के अंदर ये तेज़ी से गाढ़ा होने लगेगा और जैसे जैसे इसके अंदर उबाल आता जाएगा हमें गैस का फ्लेम हाई रखना है और इसके पास ही खड़े रहना है, वरना इसमें लम्प्स बन जाएंगे। अब इसे और ज़्यादा चॉकलेटी बनाने के लिए मैंने इसके अंदर मेरे पास आधा कप के लगभग chocolate पड़ी थी, उसको छोटे टुकड़ों में काट के वो भी इसमें डाल दिया है। इससे इसका बहुत ही अच्छा बिल्कुल बाजार जैसा चॉकलेटी फ्लेवर आएगा। आप इसको बिल्कुल चिल्ड करके खाइए तो ये IceCream का मज़ा भी देगा और Pudding का। और अगर घर में फटाफट से Cake बनाना हो, Cake बाज़ार से बहुत महंगा आता है और बच्चों को जो है कई बारी वो एक दो दिन पुराना होता है, तो आज के टाइम में गर्मी बहुत ज़्यादा चल रही है, तो इस वजह से आप फटाफट से जो है तो अब घर में ही आप अपने आराम से इस Pudding को बना सकते हैं। छोटी मोटी बर्थडे पार्टी या किसी भी चीज़ को एंजॉय कर सकते हैं। डिनर के बाद भी इस Pudding को आराम से सर्व किया जा सकता है। सबको खाने में बहुत अच्छी लगेगी और बच्चे तो इसे देखते ही खुश हो जाएंगे क्योंकि ये chocolate pudding है और बच्चे चॉकलेट्स के दीवाने होते हैं। बस हाँ ये है कि आप नाप बिल्कुल सही रखें तभी ये अच्छी बनकर तैयार होगी। बस इस तरह हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और जब ये काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा लेकिन पौरिंग कंसिस्टेंसी में रहेगा। आप देख लीजिए इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। उसी समय हमें इसको अच्छे से छान लेना है उसी बाउल के अंदर। थोड़ी बच गई थी तो मैंने एक जो है दूसरे मोल्ड मेरे पास पड़ा था उसके अंदर भी इसको छान दिया है। इतनी सारी Pudding बनकर तैयार हुई है। अब हम इसे ना छेड़ना ना कुछ करना, आधे घंटे तक हम इसे रूम टेम्परेचर पे आने देंगे और फिर इसके बाद आप इसे ओवरनाइट या कम से कम चार से पाँच घंटे इसे फ्रिज में और एक घंटे फ्रीज़र में सेट कर देंगे, जिससे इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट होगी। और इस तरह से एक प्लेट लीजिए और ऊपर से पलट दीजिए। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी Pudding बनकर तैयार है, एकदम परफेक्ट chocolate pudding बनी है। थोड़ा सा साइडों से जो है वो कम फिनिशिंग आ रही थी तो मैंने एक कार्ड से उसको फिनिश कर दिया और और ज़्यादा सुंदर लगे तो मेरे पास जो है फेंटी हुई क्रीम पड़ी थी, थोड़ी सी विप क्रीम वो रख दी। आप फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं, थोड़े से फ्रेश फ्रूट के साथ या chocolate सॉस हो उसके साथ सर्व कर सकते हैं। किसी भी चीज़ के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। Pudding का टेस्ट बहुत बढ़िया आने वाला है और देखिए कट करने में बिल्कुल Cake जैसा टेक्सचर है और अंदर से उतना ही सॉफ्ट और मॉइस्ट है। मैं अभी आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितने आराम से पीस इसके अलग हो रहे हैं और खाने में तो ऐसी है, मुंह में रखो और घुल जाएगी। इतनी ज़्यादा tasty जो है ये हमारी Pudding बनकर तैयार हुई है। तो चलिए फिर मिलूँगी नई recipe में। ओहो भूल गई, इससे पहले मैं आपको वो अपना छोटे वाला मोल्ड तो दिखा दूँ, उसका क्या हाल है। ये हल्का सा इसको टैप करना पड़ेगा क्योंकि एल्यूमिनियम का बर्तन है और मैंने फ्रिज में थोड़ा ज़्यादा देर रख दिया था फ्रीज़र में। ये देखिए कितनी अच्छी Pudding है और इसको कट करना बिल्कुल उतना ही सॉफ्ट है जैसे कि मक्खन से चाकू जो है जब हम पास करते हैं उतना सॉफ्ट, उतनी सॉफ्ट Pudding बनकर तैयार हुई है और खाने में बिल्कुल टेस्ट लाजवाब है। फिर चलिए फिर मिलूंगी नई recipe में, तब तक के लिए बाय। देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करते रहिए। मैं रोज़ रोज़ नई नई recipe लाने की कोशिश करूँगी। Thank.